नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। ये पहला मॉक टेस्ट जो हमने अपलोड किया था उसकी आंसर की हम यहाँ पर कोशिश करेंगे इस प्रश्न को सॉल्व करने की, और जितने भी प्रश्न हैं उन सबको हम थोड़ा सा देखेंगे। हालांकि इसमें हम सिलसिलेवार करके देखेंगे, छोटा छोटा वीडियो बना के। तो इसमें हम लगभग पहले के जो 30 या 50 प्रश्न जितने भी हमसे अभी होंगे उनको डिस्कस करेंगे, बाकी के हम बाद में देखते हैं। तो पहला प्रश्न यहाँ पर है, पृथ्वीराज रासो के रचयिता कौन है? बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है, देखना। पृथ्वीराज रासो किसकी रचना है? ये चंदबरदाई की रचना है और ये हिंदी का प्रथम महाकाव्य भी माना जाता है। इसको भी आप यहाँ पर एक बार याद रखिएगा। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इसे हिंदी का प्रथम महाकाव्य और चंदबरदाई को हिंदी का प्रथम महाकवि भी माना है। आदिकालीन रचना है, देखना ये, इसको भी आप ध्यान में रखेंगे। पृथ्वीराज रासो, इसमें कई बार ये सभी प्रश्न पूछते हैं कि इसमें कितने जो सर्ग हैं या इसमें सर्गों को क्या नाम दिया गया है। तो सर्गों को इसमें समय बोला गया है और इसमें 69 जो हैं सर्ग यानी कि खंड या फिर आपके भाग हैं, ये आपको ध्यान में रख लेना है। चंदबरदाई के बेटे थे जलहण, जिसने इसको पूर्णता प्रदान की थी। इसके अलावा रासो परंपरा का ये ग्रंथ श्रेष्ठतम ग्रंथ माना जाता है। इसके बारे में बहुत सारी चीजें और भी हैं जो आपको डिटेल से लाइव क्लास में ही मिलेंगी। दूसरी चीज यहां पर जगनिक का नाम है। जगनिक की रचना का नाम थप्परमाल रासो। इसको अन्य नाम जो जाना जाता है देखना जगनिक का, जगनिक की रचना का आला खंड। आला किस ऋतु में गाया जाता है, ये प्रश्न भी बहुत बार पूछा जाता है, तो ये वर्षा ऋतु में गाया जाता है, इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। अमीर खुसरो की बहुत सारी रचनाएं थी जिनमें से खालिक बारी, तुगलक नामा इत्यादि जो रचनाएं हैं वो बड़ी इंपॉर्टेंट रही हैं। बाकी तो इसने जो भी आपकी पहेलियां, मुकरियां, दो सुखने इत्यादि लिखे हैं उनको भी आप याद रख सकते हैं। अब्दुल रहमान की इसकी जो रचना थी ये कौन सी थी? ये थी संदेश रासक। इसके बारे में भी आपको पढ़ना आवश्यक है, यहां से प्रश्न पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी साहित्य के प्रारंभिक काल को आदिकाल नाम किसने दिया? तो नामकरण से संबंधित प्रश्न पूछा गया है यहां से। एक चीज तो आपको यह भी ध्यान रख लेनी है कि आपको नामकरण से संबंधित प्रश्न भी पूछा जा सकता है। तो यहां पर देखिए क्या लिखा है कि हिंदी साहित्य के प्रारंभिक काल को आदिकाल नाम। तो आदिकाल नाम देने वाले जो विद्वान थे ये थे आपके हजारी प्रसाद द्विवेदी। और हजारी प्रसाद द्विवेदी ने हिंदी साहित्य का आदिकाल शीर्षक से एक ग्रंथ भी लिखा था, ये भी आप सब लोग जानते हैं। और आदिकाल का विशद विश्लेषण उस ग्रंथ में हमें मिलता है और यही नाम जो है इसके लिए सर्वमान्य भी हुआ। हालांकि हिंदी साहित्य के प्रारंभिक काल को आदिकाल नाम जो है आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने भी दिया, लेकिन आचार्य रामचंद्र शुक्ल से आप एक और चीज भी याद रख लेते हैं कि उन्होंने आदिकाल को न सिर्फ आदिकाल कहा बल्कि उसने इसे वीरगाथा काल की संज्ञा भी दी थी। जो शुक्ल हैं इसने इसको क्या कहा था? वीरगाथा काल भी कहा था। हालांकि इसने ज्यादातर जो नामकरण किया है देखना आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने, वो प्रवृत्तिगत नामकरण है, यानी कि विशेषता के आधार पर। तो इस युग में वीरता परक साहित्य ज्यादा लिखा गया, शुक्ल का ये मानना है, इसलिए इसने वीरगाथा काल ही इसको नाम देना उचित समझा। जबकि यहां पर बाकियों ने जो नाम दिए हैं वो आपके लिए उतने ज्यादा इंपॉर्टेंट यहां पर नहीं रहेंगे। ठीक है, राहुल सांकृत्यायन का नाम भी पूछते हैं कभी, तो ये है सिद्ध सामंत काल, उसको भी याद रखना। तीसरा प्रश्न है, मैथिल कोकिल किस कवि को कहा जाता है? तो मैथिल कोकिल ये आप सब लोग जानते हैं, विद्यापति को ही कहा गया है मैथिल कोकिल। और किस रचना के चलते इसको कहा गया था? तो एक रचना इसने लिखी थी पदावली। ठीक है, और इस पदावली में श्री कृष्ण का उल्लेख भी आपको मिलता है, राधा और कृष्ण के मांसल रूप का चित्रण यहां पर आपको देखने को मिलता है। और इसी के चलते यहां पर आप जानेंगे कि सबसे पहले श्री कृष्ण का उल्लेख अगर किसने किया तो ये विद्यापति ने किया, और इसके आधार पर ही बोला गया कि विद्यापति से ही हम हिंदी में कृष्ण गीत परंपरा का प्रवर्तन मानते हैं। जयदेव की रचना भी कई बार पूछ लेते हैं, देखना, इसको भी आपको एक बार ध्यान में रखना है कि जयदेव ने कौन सी लिखी थी। इसने गीत गोविंद की रचना की है, और जिस तरीके से गीत गोविंद जो है जयदेव ने लिखी थी उसी आधार पर विद्यापति ने पदावली लिखी, और इसीलिए विद्यापति को एक और जो संज्ञा दी गई, यानी कि एक इसका उपनाम और पड़ा, वो था अभिनव जयदेव। इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। और भी विद्यापति की बहुत सारी जो उपाधियां हैं या इनके अन्य नाम हैं, उनको आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि वो कौन से हैं, या फिर आप मुझे बाद में बता दीजिएगा। ठीक है, तो आगे देखते हैं। इसके बाद पद्मावत के रचनाकार कौन हैं? ये तो बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, मलिक मोहम्मद जायसी। और ये सूफी प्रेमाख्यानक काव्य है और हिंदी में रचित या हिंदी भाषा का सबसे बड़ा ग्रंथ इसे माना जाता है। देखना, जो भी आपका आ, मतलब महाकाव्य इसको बोला जाता है। ठीक है, इसको आप ध्यान में रखिएगा। मलिक मोहम्मद जायसी का पद्मावत 1540 के आसपास इसको लिखा गया था, इसको ध्यान में रखिएगा। मंझन की रचना का नाम है मधुमालती, कुतुबन की थी मृगावती और मुल्ला दाऊद की रही चंदायन। ये भी आपको पूछा जा सकता है। पद्मावत के बारे में और भी बड़ी महत्वपूर्ण चीजें हैं। पद्मावत में एक खंड आता है नागमती वियोग खंड, ये भी आपको ध्यान में रख लेना है, जिसे हिंदी साहित्य की अनुपम निधि कहा जाता है। और पद्मावत में कुल सर्ग कितने हैं ये आपको याद रख लेने हैं, जिनको खंड बोला गया है, देखना सत्तावन खंड इसमें रहे हैं। यहां पर बोला गया है कि कौन सी रचना कबीर की नहीं है, तो इसमें साखी, सबद और रमैनी, इनको किसमें है, बीजक में किया गया है देखना, और इसमें दोहा नहीं रहेगा, तो यहां पर ये ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। कबीर से संबंधित प्रश्न आपको जरूर आता है पेपर में। कृष्ण गीतावली की भाषा क्या रही, तो यहां पर यह है ब्रज भाषा। रचना किसकी है, रचना है तुलसीदास की। ये भी आपको इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तुलसीदास की भाषा शैली जरूर आती है। तुलसी ने ब्रज और अवधि दोनों ही भाषा में समान रूप से लिखा। तो यहां पर जो ब्रज भाषा में हैं उनमें हर रचना के अंत में आपको वली शब्द जरूर मिलेगा, जैसे कृष्ण गीतावली हो गया, ठीक है, ऐसी ही कुछ अन्य रचनाएं भी रहेंगी, जैसे दोहावली हो गया, है ना। तो वहां पर आप क्या देखेंगे, उसमें आपका ब्रजभाषा हो जाएगी, और जिसमें भी आपका राम और मंगल शब्द जुड़ा रहेगा जिस रचना में, वो क्या हो जाएगी, वो अवधि की हो जाएगी। जैसे रामचरित मानस, बरवै रामायण, इनकी भाषा क्या है, वो अवधि भाषा है। इनको आप ध्यान में रख लीजिए तुलसीदास की रचनाओं को याद रखने की सिंपल सी ट्रिक।
निम्नलिखित में से कौन अष्टछाप के कवि नहीं है? तो यहाँ पर अष्टछाप का जो कवि नहीं है ये है सुंदर दास। सुंदर दास जो है ये निर्गुण संत कवि हैं, इसको आप ध्यान में रखिएगा, ऐसा प्रश्न जरूर आता है, ठीक है, ऐसा प्रश्न जरूर पूछा जाता है। देखना अष्टछाप के कवि, अष्टछाप से भी प्रश्न पूछता है कि कब इसकी स्थापना हुई थी, अष्टछाप के प्रवर्तक कौन थे, ये प्रश्न आपको जरूर पूछे जाते हैं, ठीक है। अष्टछाप में कौन से जो हैं वो वल्लभाचार्य के शिष्य थे, अष्टछाप में कौन से जो हैं गोस्वामी विट्ठलनाथ के शिष्य रहे, अष्टछाप में पुष्टि मार्ग का जहाज किसे कहा गया है, ये सारे प्रश्न आपको यहाँ से बनते हैं, इनको भी आपको एक बार जरूर देखना है। निर्गुण भक्ति धारा का कवि कौन सा इसमें है? तो यह है संत रैदास। बाकी यहाँ पर सूरदास कृष्ण भक्त कवि हैं, नंददास भी आपके कृष्ण भक्त कवि ही रहे और नाभादास जो है राम भक्ति के कवि रहेंगे। रैदास की पंक्तियां भी कई बार पूछते हैं, देखना, प्रभु जी तुम चंदन हम पानी, ये वाली पंक्ति बड़ी इंपॉर्टेंट है इसकी, और जाति शब्द का इस्तेमाल सबसे ज्यादा इसने किया था, रैदास जाति के चमार थे, इसको भी आप एक बार जरूर याद रखिए। ये भी प्रश्न पूछे जाते हैं कि कौन से निर्गुण संत कवि जो है किस जाति से संबंधित थे, प्रश्न आता है। पवमचर्यु के रचनाकार कौन है? तो ये थे आपके पास जो आपके स्वयंभू, आसान सा है देखना। सरहप्पा की रचना जो श्रेष्ठ रही वो थी आपके पास महापुराण, जिसको तिरसठी महापुरुष गुणालंकार के नाम से भी जानते हैं। गोरखनाथ की बहुत सारी रचनाएं रही हैं, उनको याद रखने की जरूरत आपको उतनी ज्यादा नहीं है, ठीक है। और कलहन की रचना भी नहीं पूछी जाएगी आपको, हालांकि आप जानते हैं राजतरंगिणी। घनानंद किस काव्यधारा के कवि हैं? तो ये है आपके पास आ, कौन सी, घनानंद जो किस धारा के कवि हैं, ये है रीति मुक्त काव्य धारा के, यानी कि इसको हम रीतिकाल की स्वच्छंद धारा भी कहते हैं, ये भी आपने ध्यान में रख लेना है। और इंपॉर्टेंट नाम है देखना, रीतिबद्ध में आपका केशवदास जो बड़ा नाम है, और रीति सिद्ध में जो है आपके पास कौन सा आता है, बिहारी आता है। ऐसे करके आपको ये मोटे मोटे तौर पर पता होना चाहिए। कौन सा प्रबंध काव्य का भेद होता है? तो प्रबंध काव्य के दो भेद होते हैं, एक खंड काव्य और एक आपका जो है महाकाव्य, जिसको हम क्या बोलते हैं, जो बड़ा काव्य है भाई, ठीक है। तो खंड काव्य और महाकाव्य प्रबंध काव्य के दो भेद होते हैं। बाकी मुक्तक अलग चीज है, चंपू अलग है, प्रगीत आप सब लोग अलग हैं, ठीक है। अद्वैतवाद के प्रवर्तक कौन हैं? तो ये थे शंकराचार्य जी, ठीक है। निम्बार्काचार्य जी का कौन रहा? इसका रहा द्वैताद्वैतवाद। मध्वाचार्य का क्या हो गया, इसमें आपका द्वैतवाद रहेगा, एंड रामानंद तो इसमें नहीं आएंगे, ये चीज आप यहां पर ध्यान में रखिएगा, ठीक है। ये विशिष्टाद्वैतवाद में आ जाएंगे। नेक्स्ट है यहां पर साधारणीकरण का संबंध किस संप्रदाय से रहा है? तो इसमें आप सिंपल सा याद रखेंगे, साधारणीकरण रस का ही होता है। तो ये आसान प्रश्न है भारतीय काव्यशास्त्र से, यहां से भी प्रश्न आ जाते हैं, इसको भी देखना है, साधारणीकरण का सिद्धांत। साहित्य दर्पण ग्रंथ के लेखक कौन है? भारतीय काव्यशास्त्र का ही अगला प्रश्न पूछा गया है। विश्वनाथ का साहित्य दर्पण है, मम्मट की काव्य प्रकाश है, राजशेखर की जो काव्य मीमांसा रहेगी, और क्षेमेंद्र का औचित्य विचार चर्चा, ये इसके ग्रंथ हैं। इनको आप थोड़ा सा एक बार जरूर याद रखिएगा, यहां से प्रश्न भी पूछे जाते हैं, तो देखना है। विश्वनाथ का समय रहा चौदहवीं शती।
रसों की संख्या कितनी मानी जाती है? तो रस है मुख्य रूप से नौ, यही माना जाता है आज के समय में देखना। हालांकि रस जो है ग्यारह माने गए हैं कि जो भक्ति और वात्सल्य रस हैं उनको भी गिना जाता है, लेकिन सही मायने में सर्वमान्य मतानुसार नौ रस ही माने गए हैं। अगर यहाँ पर भरत मुनि के अनुसार पूछें तो ये आठ हो जाते हैं, एक बार इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। भरत मुनि ने शांत रस की अभिव्यंजना नहीं की थी। बिहारी सतसई में लगभग दोहे पूछे गए हैं तो लगभग सात सौ हैं देखना। वैसे इसमें एग्जैक्ट जो माने जाते हैं वो है सात सौ तेरह, कई जगह सात सौ उन्नीस भी रहेंगे और कई जगह जो है आपको केवल सात सौ ही रहेंगे। तो ये जो सात सौ हैं ये किसने बताए थे? ये स्वयं बताए हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। ये जो है पंडित जगन्नाथ दास रत्नाकर ने, जिन्होंने बिहारी सतसई की टीका लिखी थी, और जो बिहारी स्वयं रहे हैं उन्होंने इसमें कितने बताए हैं? सात सौ उन्नीस बताए हैं। लेकिन सर्वमान्य मत क्या है? एग्जैक्ट अगर संख्या पूछे तो सात सौ तेरह, लगभग में पूछे जाएं तो सात सौ, इनको आप ध्यान में रखना है, ठीक है। झांसी की रानी कविता के रचयिता कौन है? तो ये जो पहली, तो आपको ये ध्यान रख लेना कि ये कविता जो है वो किसकी है, ये तो रहेगी सुभद्रा कुमारी चौहान की, और ये है आपकी राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्यधारा की कविता, इसको भी आपने याद रख लेना। वीरतापरक ओज गुण विद्यमान है इस कविता में, ये भी आप याद रखिएगा। शुक्ल के अनुसार रीतिकाल की समय सीमा क्या रही है? तो ये सत्रह सौ विक्रमी संवत से लेकर के उन्नीस सौ विक्रमी संवत तक माना जाता है। ध्यान ये रहे कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने जो कालों का विभाजन किया है वो विक्रमी संवत के आधार पर ही किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर, हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो ये आप सब लोग जानते हैं कि चौदह सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है। आपके लिए प्रश्न ये है कि सबसे पहले हिंदी दिवस किस वर्ष मनाया गया था, ये आप लोगों के लिए एक प्रश्न मेरी ओर से है। अंधेर नगरी के नाटककार का नाम क्या है? तो ये थे भारतेंदु हरिश्चंद्र, इसको भी आपने ध्यान में रख लेना है। और ये किस किसका रूप है इसमें? ये प्रहसन है, ठीक है, इसको भी आप याद रखिएगा। अंधेर नगरी, भारतेंदु हरिश्चंद्र। कामायनी किसकी रचना है? तो ये आप सब लोग जानते हैं, कामायनी आधुनिक काल का सर्वश्रेष्ठ महाकाव्य माना जाता है, इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। जयशंकर प्रसाद की, इसमें कितने सर्ग हैं? पंद्रह सर्ग हैं, जिसमें सबसे पहला चिंता सर्ग है और आखिरी सर्ग जो है वो आनंद सर्ग है। इनको भी आप एक बार जरूर देखिएगा, यहां से भी प्रश्न पूछा जाता है। कामायनी को लेकर के विद्वानों ने क्या कहा है? कुछ लेखकों ने इसको छायावाद का उपनिषद कहा, कुछ कुछ ने इसको जो है रसात्मक जो अभिव्यक्ति कहा। इस तरीके से आप इसको थोड़ा सा ध्यान में रख लेना कि कामायनी कब लिखी गई थी ये रचना, उन्नीस सौ पैंतीस की रचना है, इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। छायावाद छायावाद नहीं सॉरी, जो जयशंकर प्रसाद हैं उनकी अंतिम रचना ये मानी जाती है, इसको आप ध्यान में रखिए काव्य ग्रंथों में। सूखी डाली के रचनाकार यहाँ पर कौन है? तो सूखी डाली जो रहेगी ये रहेगा आपका उपेंद्रनाथ अश्क, इसको आप एक बार ध्यान में रख लेना।
ठीक है, आगे हम देखते हैं इसके बाद कौन सी आती है, कौन सा रीतिकालीन कवि इनमें से कौन रीतिकालीन कवि नहीं है। तो यहां पर कौन सा हो जाएगा देखना, इसमें आपको सिंपल सा याद रख लेना है कि रीतिकालीन कवि जो नहीं है यह है सूरदास। ये आप सब लोग जानते हैं, सूरदास जो है भक्तिकाल के ही लेखक रहे हैं, जो आपके कृष्ण भक्ति काव्यधारा के अंतर्गत आते हैं। चंद्रगुप्त नाटक किसका है? तो ये भी जयशंकर प्रसाद का ही है, चाहे वो चंद्रगुप्त हो चाहे स्कंदगुप्त हो, जयशंकर प्रसाद ने ही लिखे हैं। और जयशंकर प्रसाद का लेखन किस प्रकार का रहा है, ये ऐतिहासिकता परक लेखन इसका रहा है, इसको आप एक बार याद रख लेना। ठीक है, नेक्स्ट आता है आ, कौन सा जो रामकुमार वर्मा कृत नाटक नहीं है।
राइट आंसर होगा रीढ़ की हड्डी, तो ये इसका नहीं था।
अभिज्ञान शाकुंतलम कालिदास की रचना रहेगी। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सी रचना मोहन राकेश की नहीं है। यहां पर आंसर क्या होना चाहिए था, तो इसमें आपको याद रख लेना है कि आषाढ़ का एक दिन भी मोहन राकेश की रचना है, लहरों के राजहंस भी है और आधे अधूरे भी इसकी ही रचना है, और अंधेरे बंद कमरे भी इसकी रचना है। हालांकि ये इसका उपन्यास है, अगर आपका ऐसा प्रश्न आ जाता कि यहां पर इनमें से कौन सा नाटक नहीं है तो फिर अंधेरे बंद कमरे होता, अदरवाइज ये प्रश्न यहां पर क्या है, गलत हो जाएगा। ठीक है, तो सारी ही रचनाएं जो हैं इसकी ही हो जाएंगी। अंधा युग किसकी रचना है, तो ये है धर्मवीर भारती की रचना, और ये कैसा है, ये है काव्य नाटक या इसको हम कहते हैं गीति नाटक। ये वाला प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है, देखना याद रखिए। और जितने भी ये नाटककार यहाँ पर हैं इन सब के नाटकों को आपको एक बार जरूर देखना है। नेक्स्ट आता है कौन सी पत्रिका भारतेंदु हरिश्चंद्र द्वारा संपादित नहीं है, तो इसमें आपको सिंपली याद रख लेना है, ये है आपका आनंद कादम्बिनी। ठीक है, ये बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन के द्वारा संपादित की गई थी। भारतेंदु ने तीन ही पत्रिकाएं संपादित की हैं, बालाबोधिनी, हरिश्चंद्र चंद्रिका और कवि वचन सुधा। चोखे चौपदे किसकी रचना है, तो ये आप सब लोग जानते हैं, ये है अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध की, और इसमें इसने मुहावरे नुमा भाषा का इस्तेमाल किया है। अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध ये हिंदी साहित्य के प्रथम, आधुनिक काल के प्रथम महाकवि भी माने जाते हैं, क्योंकि इन्होंने 1914 में क्या लिखा था, प्रिय प्रवास नामक महाकाव्य की रचना की थी। ठीक है, इसको आप याद रखिएगा। मैथिली शरण गुप्त को राष्ट्रीय कवि कहा जाता है, सोहनलाल द्विवेदी राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्य धारा का कवि है, और माखनलाल चतुर्वेदी भी राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्यधारा का प्रमुख प्रतिनिधि कवि माना जाता है। सरस्वती पत्रिका के संपादक कौन थे, ये तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। महावीर प्रसाद द्विवेदी, कब इन्होंने इसका संपादन भार संभाला था, ये आपको याद रख लेना है कि 1903 में इन्होंने इसका संपादन का कार्यभार संभाला था। इंपॉर्टेंट है देखना सरस्वती पत्रिका। और हिंदी भाषा को सबसे ज्यादा परिनिष्ठित करने में किसी पत्रिका का अगर योगदान रहा है तो ये सरस्वती पत्रिका का ही माना जाता है। इनमें से कौन सी कहानी चंद्रधर शर्मा गुलेरी की नहीं है, तो चंद्रधर शर्मा गुलेरी की जो कहानी नहीं है ये है पत्थर का कांटा, जबकि इनकी थी बुद्धू का कांटा सुखमय जीवन। और उसने कहा था, उसने कहा था युद्ध की पृष्ठभूमि पर लिखी गई प्रथम कहानी है, इसको आप याद रखिए। ये प्रश्न कई बार पूछा जाता है, देखना, युद्ध की पृष्ठभूमि पर आधारित कहानी उसने कहा था, और इसमें निस्वार्थ प्रेम की बात जो है वो दिखाई गई है, इसको आप याद रखिए।
पथ के साथी किसकी रचना है? तो ये था महादेवी वर्मा। इंपॉर्टेंट है देखना, इसको भी आप याद रखिएगा, महादेवी वर्मा महत्वपूर्ण है। प्रेमचंद की मृत्यु वर्ष कौन सा था? तो 1936 में प्रेमचंद की मृत्यु हुई थी और 1936 में ही इन्होंने प्रगतिशील लेखक संघ की अध्यक्षता भी की थी, ये भी आपको ध्यान में रखना था। उद्धव शतक के रचनाकार कौन है? ये है पंडित जगन्नाथ दास रत्नाकर। ये वही जगन्नाथ दास रत्नाकर हैं जिन्हें ब्रजभाषा का अंतिम प्रौढ़ कवि कहा जाता है। और रत्नाकर किस युग में हुए? ये हुए द्विवेदी युग में। इसको भी ध्यान में रखना है आपको, इंपॉर्टेंट नाम है देखना। और उद्धव शतक किस प्रकार की रचना है? तो इसमें आपको याद रख लेना है सिंपल सा कि उद्धव शतक जो है ये भ्रमर गीत परंपरा की रचना आधुनिक काल की रही है। पल्लव नामक काव्य संग्रह किसकी रचना है? तो ये आप सब लोग जानते हैं सुमित्रा नंदन पंत। और इस पल्लव नामक रचना की भूमिका को ही छायावाद का मैनिफेस्टो यानी कि घोषणा पत्र कहा जाता है। ध्यान रखना है आपको, इंपॉर्टेंट है ये वाला प्रश्न भी। इसके बाद आता है एडविन अर्नोल्ड के लाइट ऑफ एशिया का रामचंद्र शुक्ल ने किस शीर्षक से अनुवाद किया? यहां से प्रश्न आपको ऐसा भी पूछा जा सकता है कि लाइट ऑफ एशिया का अनुवाद किसने किया है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। पहला तो ये खुद ही बन गया, लेकिन ये पूछा गया है कि किस शीर्षक से किया, तो ये था बुद्ध चरित। इसको भी आप याद रखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन साबित हो सकता है। राम की शक्ति पूजा का रचना वर्ष क्या है? तो ये रहेगी आपकी 1936। नेक्स्ट आता है महादेवी वर्मा के प्रथम काव्य संग्रह का नाम क्या है? तो महादेवी वर्मा का जो प्रथम काव्य संग्रह है देखिए निहार, इसको आप याद रखिएगा। निहार, रश्मि, नीरजा और दीपशिखा, ये इसका क्रम रहेगा। पहले पहले ये हो जाएगा, दूसरे नंबर पर ये हो जाएगा और तीसरे नंबर पर ये हो जाएगा, चौथे नंबर पर आपका दीपशिखा हो जाएगा। इनको आप एक बार याद रखिए। नेक्स्ट है कौन सी रचना मैथिली शरण गुप्त की नहीं है? तो मैथिली शरण गुप्त की रचना जो है वो है कानन कुसुम। ये किसकी है? ये है आपका जयशंकर प्रसाद। ठीक है, तो जयशंकर प्रसाद की रचना रहेगी कानन कुसुम। पंचवटी, द्वापर और किसान जो हैं इसकी ही रचनाएं रहेंगी मैथिली शरण गुप्त की। शक्ति की करो मौलिक कल्पना किस कवि की पंक्ति है? तो ये है आपका सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की पंक्तियां, इनको भी आप ध्यान में रखिएगा एक बार। इंपॉर्टेंट पंक्तियां साबित हो सकती हैं, लेकिन पंक्तियां कहीं भी कहीं से भी आपको पूछी जा सकती हैं। मैथिली शरण गुप्त का जन्म वर्ष क्या था? तो ये था आपके पास जो मैथिली शरण गुप्त रहे, देखिए हालांकि ये 1886 था, लेकिन यहां पर 1885 दिया गया है, तो आप इसको ही ठीक मानेंगे। चलिए आगे देखते हैं। फूल नहीं रंग बोलते हैं कि रचनाकार कौन है? ये हैं केदारनाथ अग्रवाल। और केदारनाथ अग्रवाल क्या रहे? ये प्रगतिवादी लेखक थे, लेकिन इन्हें प्रगतिवादी पंत भी कहा जाता है। ये चीज आप एक बार जरूर याद रखिएगा। केदारनाथ नाम से बहुत सारे लेखक जो हैं हिंदी साहित्य में रहे हैं। एक थे केदारनाथ पांडेय, एक थे केदारनाथ अग्रवाल, एक थे केदारनाथ सिंह। ठीक है, इन नामों को आपने एक बार जरूर याद रखना है।
आगे देखते हैं, अंधेरे में के रचनाकार का नाम क्या नाम क्या है? तो रचनाकार का नाम जो था यह है गजानन माधव मुक्तिबोध। मुक्तिबोध की अंधेरे में कविता जो है किस प्रकार की कविता है? ये एक लंबी कविता है और कितने खंडों में है? आठ खंडों में विभक्त है। इसको भी आपको पूछा जा सकता है और फैंटेसी शैली में लिखी गई रचना है, इसको भी आप ध्यान में रखेंगे। और मुक्तिबोध ने फैंटेसी शब्द का इस्तेमाल हिंदी साहित्य जगत में सबसे ज्यादा किया है। कौन सी रचना ब्रजभाषा में लिखित है? तो यहां पर देखिए जो सूरसागर है ये क्या है, ब्रजभाषा में लिखी गई है। आप सब लोग जानते हैं सूरदास की भाषा जो थी वो ब्रज ही रही है, बाकी यहां पर आपकी संस्कृत इत्यादि में ही मिलती हैं। रस के अंग कौन कौन से होते हैं, यानी कि रस के अवयव जिसको हम कहते हैं, तो इसमें स्थायी भाव, विभाव, अनुभाव और व्यभिचारी भाव, जिन्हें संचारी भाव भी कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही हो जाएगा। भारतीय काव्यशास्त्र से संबंधित यहां पर प्रश्न पूछा गया है, तो इसको आप एक बार देखिए। लिपि से क्या आशय है? तो यहां पर आपको याद रख लेना है कि जिन चिन्हों के द्वारा किसी भी भाषा को लिखा जाता है वो क्या है, आपको उसकी लिपि कहलाती है। तो सिंपल सा प्रश्न था ये भी। भाषा की सबसे छोटी इकाई किसे कहा जाता है? तो भाषा की सबसे छोटी इकाई जो है वो वर्ण कहलाता है। वर्ण से आगे पद, पद से आपका क्या बनेगा, शब्द बनेगा। सॉरी वर्ण, वर्ण के बाद आपका क्या बनेगा, आपका शब्द बनेगा, शब्द से पद, पद से आपका वाक्य बनता है। ऐसे करके आप इसको याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामचरितमानस किस भाषा में लिखी गई रचना है? तो यहां पर आपको सिंपल सा याद रख लेना है कि रामचरितमानस, जो कि हमने पहले ही डिस्कस कर लिया था कि अवधि की है। तो यहां पर तुलसीदास को देखिए थोड़ा सा फोकस ज्यादा किया गया है, इस पर भी आप थोड़ा सा ध्यान दे सकते हैं कि तुलसीदास और मलिक मोहम्मद जायसी, कबीर, सूरदास, ये बड़े नाम हैं, इनको जरूर फोकस किया जाता है जब भी आप कोई इस तरीके का पेपर देते हैं जो थोड़ा सा बेसिक पेपर रहता है। ठीक है, आखिरी प्रश्न आज के इस लेक्चर में हम देखेंगे, अंधायुग किस विधा की रचना है? ये मैंने आपको थोड़ी देर पहले ही बता दिया कि नाटक है, लेकिन ये नाटक नहीं है, ये है आपका गीति नाट्य यानी कि काव्य नाटक। तो इसको आप ध्यान में रखिएगा कि ये गीत विधा में लिखा गया नाटक है। तो ये पहले के पचास प्रश्न थे, तो इनको हम सब लोगों ने हम, हमने देखा। I hope कि आप लोगों को यहाँ तक चीज़ें समझ में आ गई होंगी कि कैसे प्रश्न जो हैं आपको बन सकते हैं और कैसी कैसी चीज़ें जो हैं वो प्रश्न में आपको रहने वाली हैं। तो अभी के लिए इतना ही, जल्द मुलाकात होगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।